स्वागत है career bhai में। आज हम बात कर रहे हैं कि बारहवीं के बाद अगर आपको मेडिकल स्ट्रीम में जाना है तब आपके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और कौन से कौन से टाइप के डॉक्टरी कोर्स के लिए आप एडमिशन ले सकते हैं। तो इसमें से जो भी आपका इंटरेस्ट हो उसमें आप जा सकते हैं। कई लोगों को ऐसा लगता है कि डॉक्टरी मतलब केवल MBBS होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। कई सारे टाइप के जो है वो कोर्सेस होते हैं जिन्हें कंप्लीट करने के बाद भी आप डॉक्टर ही बनते हैं। तो ये अलग-अलग कोर्सेज कौन से हैं और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि बारहवीं जो है वो आपकी PCB plus English, PCB यानी कि फिजिक्स chemistry biology. तो फिजिक्स chemistry biology जो है वो होने के साथ-साथ इंग्लिश सब्जेक्ट आपका होना चाहिए और साथ ही साथ कम से कम 50 से 60 प्रतिशत मार्क होने चाहिए। अब कुछ इंस्टीट्यूट्स ऐसे भी हैं जहां पर इससे भी ज़्यादा मार्क्स लगते हैं, तो जितने ज़्यादा अच्छे मार्क्स आपके बारहवीं कक्षा में आएंगे उतना ही ज़्यादा बेहतर रहेगा। और आपकी एज जो है वो मिनिमम 17 इयर्स की होनी चाहिए। तो अब हम बढ़ चलते हैं कि कौन से कौन से कोर्सेस हैं। तो सबसे पहला MBBS का कोर्स ऑब्वियसली जिसके बारे में सभी जानते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है bachelor of medicine and bachelor of surgery, जो कि एक 5.5 इयर्स का प्रोग्राम है जिसमें से 4.5 इयर्स जो हैं वो आपको पढ़ाई के लिए देने होते हैं और एक साल की जैसे ही आपकी पढ़ाई पूरी हो जाती है तो आपके पाँचवें ईयर में आपको एक साल जो है वो internship करनी होती है जो कि कंपलसरी होती है। इसके लिए भी आपका जो है वो ऑब्वियसली जो भी सारे कोर्स मैं आपको बता रहा हूँ उन सभी के लिए आपका 12th स्टैंडर्ड में पीसीबी प्लस इंग्लिश होना ज़रूरी है और जितने अच्छे मार्क्स हो उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन साथ ही साथ आपको NEET की एग्जामिनेशन भी क्रैक करनी पड़ेगी, NEET यानी कि national eligibility cum entrance test. तो इसके अंदर का स्कोर भी देखा जाता है, वो, वो स्कोर जो है वो भी जितना हाई रहेगा उतना ज़्यादा बेहतर रहेगा ताकि आपको एक अच्छे मेडिकल कॉलेज में एडमिशन मिल सके। इसके बाद आते हैं BDS यानी कि bachelor of dentistry and surgery. तो ये भी एक 5 साल का कोर्स है जिनमें से 4 साल आपकी पढ़ाई होती है और 1 साल आपको internship करनी होती है। बारहवीं का जो क्राइटेरिया मैंने बताया उसके अलावा इसके लिए भी NEET की एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाई जाती है। उसके अंदर का आपका स्कोर जितना अच्छा होगा उतना ही अच्छा आपको कॉलेज मिलेगा। इसके बाद कोर्स आता है BHMS यानी कि bachelor of homeopathic medicine and surgery. तो अगर आपको होम्योपैथी के लिए जाना है तो आप होम्योपैथी के लिए भी जा सकते हैं और इसके लिए भी बारहवीं का क्राइटेरिया बिल्कुल सेम है। ये भी एक 5.5 इयर्स का कोर्स है जिनमें से 4.5 इयर्स आपकी पढ़ाई होगी, एक साल कंपलसरी internship करनी होगी और इसके लिए NEET एग्ज़ाम भी कम वहाँ पर कंडक्ट करवाई जाती है और कुछ स्टेट्स के अंदर स्टेट्स की उनकी खुद की एंट्रेंस एग्ज़ाम भी होती है। तो अगर आपके स्टेट की खुद की एंट्रेंस एग्ज़ाम है तो आपको नीट देने की शायद ज़रूरत ना पड़े। अगर उस यूनिवर्सिटी में केवल आपके स्टेट एग्ज़ाम का स्कोर चलने वाला है तो आप केवल स्टेट एग्ज़ाम का स्कोर के ऊपर भी वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। इसके बाद कोर्स आता है बी ए एम एस। तो बी ए एम एस इसका मतलब होता है bachelor of Ayurvedic medicine and surgery. तो बारहवीं का क्राइटेरिया इसके लिए भी सेम है, 5.5 इयर्स का कोर्स है, जिनमें से 4.5 इयर्स आपके एकेडमिक्स हैं, वन ईयर आपकी कंपलसरी internship है। और इसके लिए भी जो है वो आपको नीट की एग्ज़ाम क्रैक करना ज़रूरी है, उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हाई स्कोर करना ज़रूरी है। इसके बाद आता है बी यू एम एस. तो बी यू एम एस यानी कि bachelor of Unani medicine and surgery. तो इसके लिए भी बारहवीं का क्राइटेरिया सेम है, 5.5 इयर्स का कोर्स होगा विथ वन ईयर internship. इसके लिए भी जो है आपको नीट की एग्ज़ाम क्रैक करना ज़रूरी है। और आखिर में जो आपका आता है वो आता है बी वी एस सी। तो इसका फुल फॉर्म जो है बैचलर ऑफ वेटरनरी साइंस। तो अगर आप जानवरों के डॉक्टर बनना चाहते हैं तब आपको ये कोर्स लेना पड़ेगा। ये कोर्स जो है वो आपको 5.5 इयर्स का ही कोर्स है और 4.5 इयर्स का आपका एकेडमिक्स है, वन ईयर आपकी internship है। और इसके लिए नीट एग्ज़ाम के भी स्कोर्स देखे जाते हैं या कुछ स्टेट्स में उनकी खुद की एंट्रेंस एग्जामिनेशन भी होती है जिसे आपको क्रैक करना पड़ता है हाईएस्ट स्कोर के साथ में। तो कुल मिलाकर के ये पूरा लेखा जोखा है। तो ये इसकी सारी मेन स्ट्रीम्स हैं। अगर आपको प्रॉपर डॉक्टर बनना है, फिजिशियन बनना है, सर्जन बनना है, तब आपको MBBS के लिए जाना होगा। अगर आप केवल डेंटिस्ट्री करना चाहते हैं तब आप BDS के लिए जाएंगे। अगर आपको होम्योपैथी में जाना है तो BHMS में जाएंगे। अगर यहाँ पर आयुर्वेदिक में जाना है तो उसके लिए भी स्ट्रीम अलग से की गई है, यूनानी के लिए भी है और जानवरों के लिए भी है। बारहवीं का क्राइटेरिया जो है वो सभी के लिए बिल्कुल सेम है। सभी के लिए आपको बारहवीं में physics, chemistry, biology with English ये होना ज़रूरी है। और मार्क्स जितने अच्छे होंगे आपके बारहवीं के उतना ही ज़्यादा आपको एडमिशन लेने के लिए आसानी होगी। अब कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि केवल नीट के स्कोर के ऊपर ज़्यादा वेटेज देती हैं, लेकिन कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसे भी हैं जहां पर दोनों का समान बैलेंस होता है। तो बेटर यही रहेगा कि आपके बारहवीं के मार्क्स भी अच्छे रहें और नीट का स्कोर जो है वो भी ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा रहे। तो कुल मिलाकर के ये पूरा लेखा जोखा है। तो अगर आज का वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और अगर मेरे वीडियो ने आपकी थोड़ी सी मदद कर दी है तो मेरी भी थोड़ी सी मदद कर दीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके।